अरे वा मुन्ना आटे मुखदल प मरंग नुमाईष्च diffy Bennett तर्स्ड़े भारंग करुद ripping off आटे माईष्च疗s कि कैने सोतों भंग थे भंग है तो जोर रांग भते हैँ ये रंग मेवां हुड़न भल द्रवन नुमाईष्च THाथे मुखदल प मरंग नुमाई इश्गां के मुख्तलि फरंग चलिए मेर साहब नाश्टा कर लीजिये आपके मुलगों ने भी नाश्टा कर लिया देवे अब लिगाब आपको कैसे Πर जला है कर इनों और नाश्टा कर लिया और इनका पेट भर गया जब इनका पेट खाली रहता है सब आपकी तरफ लपकते है जब भर जाता है तो दूर भागते हैं देखिए न, धूर भाग रहे हैं। अरे वाब बेगाब, क्या मारके की बाद कहीं आपने। बीवी हो तो मारके वाली। अब चलिए नाष्टा कर लीजिए। फिर मैं बादार चली जाओंगी तो कहेंगे कि नाष्टा नहीं कराया और घूमने निकल पड़ी। चुगुए दोओडया पेटे में। ओ-ह-ह-ह-हु, बेगाब., यह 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 क्या गासभूच कर आflu हमापजर। अर्यान आर्यान आर्या आर्यान आर्यान अर्यान तो कब आर्यान है अगीज यह टनाज्रन को मुर्गान अरय भाय की जावर देखिそうだ देखियो कि we guy ये ओर्यान हटा भे हाटाब़े अबय हाटा ये सब और निमल्लिक खोर बिस्मिल्लाह वा वा माचाए आ या खुद अल्वा जब भी देखो घर में साफ सफाई करो तो घर में गंदगी मचाने के लिए आ जाते हैं ये या अल्ला इन्हे एसी बीमारी हो जाने इनसान तो क्या कोई जानवर भी ना खाए तौब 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 ये क्या कह रही है याँ पहले सोजा तो कीजिए, और सुनिए, नाम अकूल और नामुराद ये मुर रहे भई, आप हैं आप, समझी, बेज़ रहे हैं जब भी मैं साफ सफाई करते हूं, ये नामुराद आ जाते हैं गंदगी मचाने के लिए जैसे के इने पता चल जाता है के शन्नो साफ सफाई कर रही हैं और आ जाते हैं मेरे काम बढ़ाने के लिए, नास मिटे कहीं के बबादा, क्या हो या सन्नो आपको, अरे जिनके बगैर निवाला हलक के नीचे नहीं जाता, उनके बारे में आपका ये खयाल साहब, आप तो जानते हैं के मैं सारा दिन इन मुर्गों को भगाते भगाते परेशान हो जाती हूँ और एक ये हैं के घर की अंदर आके चक्कर काटते हैं अब आप ही तो बताईए, मैं कब तक बरदाश करूँगी, अखिर मैं भी तो इनसान हूँ और मैंने ये सब कुछ तो इन मुर्गों के लिए कहा है, किसी और के लिए नहीं ये बताईए, कि इन्हें कुछी भी कहने काट आपको किष्ण दिया आपको अपनी सोच में बदलाव लाना पड़ेगा वरना हमें कुछ करना पड़ेगा मुर्गों की कीमत इनसान से जादा? देखे, देखे चपल लिजे कीजे हरे काट अपना अपना नजरिया होता है और हमारे नजरिये में जो हमारा पेट बढ़ता है जो हमारे लिए अजीज है, लजीज है उसको कोई कुछ कहे ये, हम बर्दास नहीं कर सकते हैं अब बदाए याँ, आप अपने, अपने सोचिए बदलाव लाती है या हम कुछ करें क्या करेंगे साब? कुछ खास नहीं है कुछ खास नहीं है एक नई नौकरानी ढूनेंगे हम जो हमारी तरह मुर्गों की हिजट करें, मुहबब करें या खुदा, क्या जमाना आ गया है अब मुर्गों की खाती मुझ गरीब की पेट पे लात मारेंगे क्या करें, तुम खुदी नौकरी निकरना चाहती तो मैंने ऐसा क्या कर दिया है सिर्फ मुर्गों को घर के बाहर ही तो किया है अरे शन्नो, तुने हमें कुछ कह दिया होता तो इन्हें इतना बुरा नहीं लगता लेकिन तुने इनके मुर्गों को भला बुरा कहा है अब तेरी खैर नहीं है मिनको ठीक कहा देगा मापने यह हमारी मुर्गों को गलिया देगी, उन्हें चपपल देगी, ना मुराब ना वाखुल गई, और हम इसे फुश ने कह सकते हैं, इसने ऐसी गोस्तागी किये, जो ना काविल बंगार है, यह ना इसने चपपल मुर्गों को नहीं, बलकि हमारे दस्तालखान को मारी, इसलिए आप हमें उनसे माफी दिला दीजे, आएंदा हम ऐसे गल्ती कभी नहीं कर देगी, ठीक, हम बात करते हैं, या अल्दा, यह कैसा अजाब आ गया है, बस तु मेरी नोखरी बचा लेए, मीर साहब, गुस्सा ठूख दो, और माफ कर दो बिचारी को, हर्गेज नहीं बेगम, हर्गेज नहीं, बंदूख से निकली गोली, और मीर तकी मीर के मुझ से निकली बोली, कभी वापस नहीं होती, कहाँ जाएगी बेचारी, गरीब है, यह तो उसको पहले सोचना चाहिए था, हमारे मुर्गों को गाली दिने से पहले चपल माने से पहले, और वेगम, आप हमारे गुस्से को जादा बरकाई है, मत, प्रीज, सुनिए, छोड़ दीजिए ना, नहीं छोड़ सकता, बिल्कु नहीं छोड़ सकता, उसने हमारे तस्तर खान की बेज़दी की है, आप जब जिद पराते हैं तो बच्चे बन जाते हैं, ठीक है, आप कह रही है ना, इसलिए हम इसे बक्ष दे रहे हैं, वरना इसे तो हम पिर दोल्गों को डाले नहीं कानोगी. मिर साथ, आप कसम खाती हूँ, और तो आज के बाद आपके मुर्गों को कभी छाले नहीं दूँगी, अब तो माफ कर दीजिए, आचा जा किण में काम कर, जा. Avian Influenza, also known as a bird flu, has resurfaced in India's northeastern Tripura state. अफिचल्य थे चुछ पीजिए पीमारी है क्या? यही में का यही पीमारी नही बहुत बादी बादी माहमारी है जो बुर्गो से शुरू होती है और जो उनको खाता है, जो उसमें आ जाती है किरें ठाओ करें अब कुर्छ के फ़िकेटीक डिया कि डहेलों अधर में इंसान का बचना बहुत मुअब सब्धी करेंगे हम आपको मुर्ग के गोश्ट कभी नहीं खाने देंगे नहीं नहीं पिगाम नहीं याल्ला इस खालात में मेरा क्या होगा मैं तो मुर्गों के बिना रह नहीं सकता मेरा पेट कैसे भरेगा सुनिये सुनिये सबर कीजिए दुनिया में और भी लजीज चीज़े हैं उन्हें खाईएगा या अल्ला इन्हें हिम्मत और साकद गोश्ट से परहेस करेए आप देख रहे हैं लीडी बुर्टू हिंदुस्तानी तह्जी वसकाफ का तरजुमार क्या समस्ते है मेर साव अपने आपने अनारकड़ी बुले लाल पिली ओरी तु है क्या हो गया तरुको अरे हमारी इस घर में को इजज़त है या ने हमसे जादा तो इन मुर्गों की इज़त है देखा नहीं कैसे जलील कर दिया था उन्होंने मुझे मुर्गों के कानी तो कतम उनको तो जने कौन सी बीमारी होई हो अगरे जो वाली अपनों को तो अपना काम करने का है नोट कितने का है महिने के कातंपर बस और सोपिंग करनी ये बस और क्या इसके अलबा मैंने तो सोच लिया है कि मैं इनका काम छोड़ दूँगे और तुम्हें भी या काम करने नहीं दूँगे तब यादाएगे नानी, मीर सहाब और बेगम साहिबा को पर मेरी को तो उनसे कोई सिकायद नहीं हो उनसे कोई शिकायत नहीं पर मुझसे महबबत तो है अरे हम तो सब्लूबेंगे तुम्हें भी साथ ले डूबेंगे अरी तेरे साथ तो और जबर डोबने को तयार हूं मेरी अनार कली कुझे तो पता था मेरा फजलो मेरे ले कुछ भी कर सकता है तो फिर आज से काम बन? बेलकुल बन जो तेरी मर्जी हो मेरी मर्जी कताम तो कताम जो तेरा उकुल हो इच सुनिये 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 अपने शाहर में बड़ फुलू के रुप में एक महा मारी आ चुका है आप अपने अपने मुर्गियों को जिन्दा दफना दें या लाँ, या लाँ, इतने अजीज, इतने लजीज, इतने तंद्रुस चवान मुर्गों को किस दिल से दफन करेंगे हम। जिनकी एक एक रान पे हो दिल कुर्बान कैसे लेंगे उनकी चार। इस सरकारी घोसना के बाद भी अगर आप अपने मुर्गे मुर्गियों को अपने घर में रखते हैं, तो आपको सजा भी हो सकती है, यह बहुत भ्यंकर भीमारी है। वाँ॥ Allah.. AllahDOं अरतर्फ बर्ड बलू, बर्ड बलू, बर्ड बलू, बस्यही आवाद आ रही है। ऐunatur, ए project power, Aa allahём, रहम कर रहम कर इन बैचारों पर.. और इनके खाने वॉलों पर, r полов और रहम रहम और मुर्ट कि आपके अपने दूसरा नौकर ढ़िजिये हैं अधर काम बन हो अए तुम एठे हुए हो कि अभी तार काम शुरू नहीं किया अब इता काम शुरू नहीं किया था अब है कादर बाही है मेम साहाप, आप अपने लिए दूसरा नौकर ढून लीजिए, आज से काम बन. तौबा तौबा, यह तुम लग क्या कह रहे हो? लाहॉल विला कुबद. मेम साहब, काम करने भी तनका लेते हैं, डांट खाने के नहीं, जलीन होने के लिए नहीं, हाँ, आप एक काम करो, वो नोकर रख लो, जो आपकी डांट भी सुने ने काम भी करें. यह कैसी बहकी-बहकी बाते कर रहे हैं तुम लोग? अरे, तुम लोग हमारे जिगर के टुकड़े हो, अपनी ऑलाद की तरह समझते हैं हम तुम लोग को, अगर मेर साहब ने कुछ कह दिया, तो अपना ही समझ के कहा होगा. उनके लिए उनकी उलादे उनके मुर्गे हैं, देखा नहीं कल जलील करते वक्त क्या कहा था उन्होंने? अरे, मेर साहब कल गुस्से में थे, इसलिए उन्होंने ये सब कह दिया. देखो, मैं बुरा नहीं मानती, अगर मैं उनकी बात का बुरा मानने लगूं, तो एक छट के नीचे एक दिन भी रहना मुश्किल हो जाए. आप केडी हो ना, तो मान जाता हूँ. लेकिन अच के बाद हमारी साहन में गुस्ता गेखी ना, तो हम चले जाएंगे इन दोर. अच्छा बाबा, ठीक है. अब जाओ, चल के काम करो. चल दिसलो, चल. याल्दा. ये मीर साहब भी ना, मुर्गों के लिए पता नहीं किसे-किसे जाड़ा करेंगे. असलाम अलेकुम आपा. अरे, वालेकुम असलाम. अच्छ अच्छा ने, आपा की याद कैसे आ गई? बस पासी से गुजर रही थी. सोचा, आपको भी सलाम करते चलूँ. आ, आबेट. और बता, क्या हाल चले? अरे, क्या बताना है? जब से इन मुर्गों की बिमारी फैली हुई है, मेरी जानपत तो बस आफ़त सी आ गई है. पहले तो मुर्गे घर में काटके बना लिया करते थी. पर अब मुझे रोज बाजार जाना पड़ता है इन सबजीयों के लिए. इसमें आफ़त कैसी शन्नू? सबजीयों की खरीद फरोप में 10-12 रुपए तो रोज की बन ही जाते हूं के तेरे? आप क्या मुझे बैमान समझती है? अरे, एक-एक पैसे का हिसाब देती हूं मैं खाला को. और वैसे भी हमारे खून में बैमानी नहीं. अरे, शन्न तो तर नाराज हो गई. अच्छा, सुन. मैंने सुना, सुबह मीर साब ने तुझे बहुत जलील किया. अपने मुर्गों के सामने तेरी बैसती की? हाँ, हाँ. तो मुझे भी कौन सा उनके यां पर नौकरी करनी है? मैं भी उनके हाँ से नौकरी छोड़ दूँगी. वैसे भी, हम तो नवाबों के हाँ पर जलील होके नौकरी ना करें. और ये, ये तो ठेरे मीर साहब. लेकिन शन्नो, मीर साहब के हाँ नौकरी छोड़ देगी? तो तो जाएगी कहा? और फिर आजकर, आजकर अच्छी नौकरी मिलती कहा है? नसीब में होगा आपा, तो कहीं ना कहीं नौकरी मिल ही जाएगी. और वैसे भी अब जलील होकर वहाँ काम नहीं किया जाएगा. हो तो मैं बस बेगम साहबा की वज़े से रुकी हुई हूँ वहाँ पर. वरना कफ से छोड़ जाती? अजीब लोग हैं ये, बर्सो की इमानदारी का ये सिला दिया. तेरी जरावी कद्र नहीं इनको. वैसे शन्नो, एक बात पुछू, अगर तु बुरा न माने तो, तुझे मीर साहब के यहाँ कितनी पगार मिलती है? पुल मिला के 5,000 मिल जाती है, और खाना कप्ड़ा तो में पहुक्त ही मिलता है? त 묶ल्फे고?? अरे, महंगाई के इस तौर में 5,000 रुप्ए होते ही क्या है? अरे, लेकिन, आपा, मेरा खर्ची क्या है? दो वक्त का खाना भी मिल जाता है. और मुझे क्या चाहिए फिर भी शन्नो तेरी कुछ तो आर्मान फजलू के साथ सिनेमा देखने जाने का घुमने फिरने का क्या तेरा मन में ही होता आपा आप ये कैसी बातें कर रहे हैं नहीं नहीं अगर तू और फजलू चाहे न तो मैं तुम दोनों के लिए एक अच्छी अच्छी नौकरी का बंदोबस्त कर सकती हूँ मैं तो कहती हूँ तो अभी भाहिदा आपा के पास जा और जाके उनसे कह दें कि नहीं करने मुझे आपकी 5,000 रुपए की नौकरी मुझे एक बहुत अच्छी नौकरी मिल गई है वो भी पूरे 8,000 रुपए की नौकरी खान पीना रहना सब हो अच्छी एसी नौकरी बिले की कहां यहां और कहां आप देख रहे हैं डीडी बुटू हिंदुस्तानी देजी वसकाफत का तरजुमार अरे काले से डर गए क्या है अरे हम काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं हम तेरे तेरे चाहने वाले हैं हम काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं शेख साब गाना वाना बहुत हो गया बाई एक काम करते हैं पानी पिला को बक्रों का वजन बढ़ाते हूं कोई नहीं है भाई आजा भाई कालू पीले पानी एक किलो तो बड़ी गया अलेकुम असलाम उत्ताच ने जए कब लागा जैसे मुने कोई चोरी पकड़ ली तुमारी है यह इन्हें क्या चोरी क्या बाता कर रहे हैं अपर उन्हें क्या है न मेरे बखरों की राशे भोर तब यह थाराब है उत्ताच उन्हें मेरे को हकीम साफ दवा दिये थे ना चूरन बना को पिला रहा हुट अच्छ ताब समलता हूं चूरन यह जिंदा बगरा थीन सुरूपे किलो पे बाई गोश्त तो बिक्ते वे देगा है तुलकर लेकिनी बगरे क्या मामले अपने को तो मुर्गों को मैंने देखा है तुलकर विखते वे बगरे का मामला अपनी कोपडी में नहीं आ रहा है अरे मुर्ग ऐसा याद आया वा आपके मीर साब कर क्या हूँ अरे मीर साफ मेरे लाह मिया अरे कालो इननलिल्ला है वह इले राजयोगों अल्ला उनको जननत नसीब कर व बाद बता भाई उन्हें आपकी बगार बगार तो दे दिए ना रहे भाई बठफुलू का जमाना और उन्हें मुरक खोर आदमी किसे दिन मुरक खाको बठफुलू से निकल लिये तो आपका क्या होगा? उनु से महीं मरेंगे वह, भूख से मरेंगे छिष्षडे होगे, क जिए खाते पीते हैं यह दीन बार परेशान देते मुर्गों के चक्कर में तो लिंपीज जिन्दगी अराम हो गई टाश उन्याद गरख चल कर अभाएं इन्याद थो निर खह इन्यादायों मुझे सम्रसां बहुतो याद मुझे याद नाराम हो जालें हौए देर होगे लाए तो यह संद्वार में श्रू हो जयाएगी हाँ मैं तो चलता हूँ हाँ अल्लावी भाई अल्लावी फजलू भाई तो गए या अल्ला मिया बड़ फुलू खूब पहले इन्हें खूब पहले भाई उत्ताच और मेरे बकरों की खूब भिखरी हो मेरा धंगा खूब चले उत्ताच बड़ फुलू से 175 हलाक और 300 अस्पताल में या ला या ला इन मुर्गों को इस बीमारी से निजात दे और हमें रिजक अताब फर्मा या खुदा ये बीमारी कब खत्रोगी अल्लाव अस्सलाम वालेकुम ये साहाँ वालेकुम अस्सलाम खान साहाँ आई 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 रास्ता कैसे भुछ करें भई बैटी मैटी तशीब बैटी अरे फजलू मिया लोकब चाह लाई ये बाई क्या बात है खान साहब कुछ बुझे बुझे सो लग रहे हैं सब खैरियत तो है हाम्री साहब सब खैरियत है बस धिर्दा आप इक बाज़्य के नहीं टाने खुपा रहे हैं। क्यों? एसा लोगा आपको यह आपकी शकल साप बयान कर रहे हैं कोई ख्रयरियत नहीं। अपस ऐसे जूटे बुले जा रहे हैं कि सब ख्रयरियत है। तो फिर आपके आपके शकल पर ये मायूसी के? अब आप से क्या चुपाना मीर साभ? और आप जानते ही कि बड़े का गोस्त हम खाते नहीं है छोटे का गोस्त हमें पसंद नहीं है हमें तो बस ये गम खाये जा रहा है कि हम खाएं क्या? खान साभ, मैं तो समझता हूँ के मायूस होने की सुरूरत नहीं है जब तक इस बीमारी का खात्मा नहीं हो जाता तब तक आप फिश्य काम चलाइए मश्यी? हमेर मेर सहाव, जो बात बटल चिकन में है जो बात तंदूरी चिकन में है मुर्ग मुस्लम में है, मुर्ग दोपयाजा में है वह सब मचली में कहा है सौफी सहदी, सौफी सहदी, सही फरमाया खान साभ आपने कि जो बात मुर्ग में है और कहीं नहीं इसी बात का तो दुक है, बहुत तक्रीफ है, क्या करें? लेकिन खान साभ, जान बूच कर बीमाजी तो निला सकते ना, मरना है क्या? मकर अल्ला भाला करें जिस बाट फिलू का, जिसने हमसे हमारे खुराग छेलनी अब मुर्गे की टांग नहीं मिलती है तो हमारी टांगे कमज़र हो जाती है अल्ला खेर करें, अभी तो तंग सलामत है न खान蛇? अभी तो ठीक है, और मुर्गे का दिल, हमारे पसंदी ता खुराग है अल्ला抗 और मुर्गे का कलिज助 क खाने से, एमारे कलिजे में ठंडक पड़ती है सुभान अल्ला और मुर्गे की गर्दन चुसने से हमारी गर्दन अकड़ जाती है माशाला मगर कब बगात इस बाटफुलों ने मुर्गा कोड़ी को बीमारी बना दिया फाल्जाब आपके भी तो पांच-पांच पॉल्डी फॉर्म है कई भी देखने गए उने क्या हाल है उनके मुर्गा मुर्गियों को दफना है के नहीं ये हमारे मुर्गे के कारोबार को तबा करने की दुस्मानों की साजी से मच्चे की ओधम नुमाइश खाके मुखदल परंग नुमाइश खाके मुखदल परंग क्यासा लग रहाए क्यासा लग रहाए